खृपया हम्रोपात्रो सब्सक्राइब गरी नोटिफिकेशन को लागी बेल आइकन थीशनु हला ज्वलवपो सुक्लांबरा मल्लिका माला लंक्रतकुन्डला प्रविलसन मुक्तावली स्वोविता सर्वज्ञान निंदान पुस्तकदरा रुद्राख्यमाला करा भाग्देवी बदनां भुजे बसतुमे त्रैलोक्यमाताचिरं मुकं करोति वाचालं पंगुम् लंगयते ग यत कृपातम हम्बंदे परमानंद माधवं नमो बगवतेत स्मै भ्यासाय मितते जसे यस्या प्रसादात बख्यामी नारायनकता मिमाम नारायनम नमस्कृत्यम नरंचैव नरुत्तमं देविम सरस्वतिम भ्यासं ततो जयमुदी रयत ओम स्री स्वस्तानी परमेश्वर्यय नमाहा अथा एकोन विम्सवत द्यायाह कुमारजी आज्या गर्नोंच यगस्ते मुनी तीमी ध्यान पुर्वक्षुना येति पाताल का कुरा सुनाएं अवा मर्ते लोक को कुरा सुनाओ दच्छु पुर्वकाल मा मर्ते मंडल को दख्यन भाग मां ब्रह्मपुरु नाम को योटा नगर थियो तियांका कर्मिष्ट ब्रामन हरु प्रसस्त संपत्ति पाई ब्यद पुराणा दी सात्र अध्यन गरेरा आपना कर्म कर्म को पालन गरेरा बसे का थिये तेहीं योटा सिववट्ट नाम गा अत्यांत दीन दरिद्र ब्रामन थिये गरिब बैबनी तिनी लोब मुहत्यागे र आपनो सतकर्मको पालन गर्द थे तिनकी सती नामकी ब्रामने थीन ती विप्र दंपत्य अनन्य प्रीतिले बसे का थिये गर्मा दन संपत्य नहुनाले निकै कोस्ट पाये र एक दिन सिवबट्टले आपने स्रिमती सितवने एप्रिये आम्रो गर्मा संपत्य छाईना तेसे हुनाले बारंबार कस्ट बोगी रहे काछाँ अव संपत्य प्राप्त गर्न सिद्धिगणे एसको सिवागर्न वनने सल्लाह गरी दोईपती पत्मी आठाच दिनको मंगलवार बिहान एउटि कस्ट पुर्वग सिद्धिगणे एसको निकाई दिन वितेपची सिधिगणेस प्रसन्वाय दर्शन दिये र ये शिववट्ट ब्रामन ये सति ब्रामनी तीमी दुवाय को सिवाले मप्रसन्वाय जे इक्छाश सोबरधान माग बने शिववट्ट ले सिधिगणेसलाई दन्डवत प्रणाम गरे अंजले जोडे र बने ये गणनात अरुके बर्मागों पूर्व जन्ममा नकमायक उनाले ये जन्ममा दरिद्रवायर कष्ट बोगी रहे काचाउं अवा संपत्ति पाउने इक चाले अजुर को सेवा गरे काहूं संपत्ति दी कस्ट निवारन गरी दिनू हवास बनी बिन्ती चड़ाये औनी सिद्धी बिना एकले आग्या बयो ये सिवा बट्ट आजको आठ दिन मा मंगल वार बिहान आई मेरो पुजा गरनू ते सैवेला मेरो सामन ने जो देखावला त्यो गर लगी तसला मा राखी माथी बाट तल तसला इले छोपी दिनू चार दिन पची छोपी को तसला जीकी एरनूर सुन वही रहला अनी संपत्ति पाई सुकी हुने चाओ ती मिलाई संपत्ति हुने बरदान दियें अब आपनू गर जाओ येती गणेशको बचन सुनी सिवा बट्ट ब्रामड रा सती ब्रामड ले सिद्धी बिनायक लाई दन्डबद प्रणाम गरी अनी बिना एक अंतरदान भय पचे उनी हरूत घर फर्गेर आये आड़ दिन बित्योर मंगल वार बिहाने पुजा सामगरी लिये रा ती बिप्र दमपती सिद्धी बिनायको मंदिर गये रा उनको अगाडी युटा लड़ू देखे अनी दुबई पदी पद्मिरेदी नित्य जस्ते बिना एक को पुजा गरेर त्यो लड़ू घर लगी तसलामा राखी माथी बाट तसलायले छोपी दिये चार दिन पची छोपेको तसला जीकी एरदा सुन को लड़ू बाई रहेको देखी प्रसन नवायरा सुरच्चित राखे उसे दिन देखी सिवबट प्रामन असंग्य संपत्ति पाई सुखी बाई दस घर डूली बीक्ष्या मागे राखाने सिवबट ले संपत्ति पाई पची एक दिन आपनी स्त्री सिता बाने ये सती पूर्वव जन्ममा दान धर्म गर्ना न सके काले येस जन्ममा कश्ट भगयों अवा सिद्धी बिनायको किरिपाले संपत्ति बायो आप येश जन्ममा दान धर्मा गरेर, आरको जन्ममा फेली दरी द्रवः कश्ट पाउने छाईनाओ, अता दान धर्मा गरों भनी दुबाई पति पत्नी गंगाजल, गंगाशनान हरी हरको पुजा गरेर सुबर्नादी अनेक ब द्रव्य बस्त्र दान गरी घर्मा आउ थे, यसरी दान दर्म गरनाले सिवपट ब्रामण को संपत्ति जन जन पड़ देगायो। तियो देखेर एक दिन सिवपटले आपनी पतनी सित वने एस्तरी संपत्ति मात्रन भायर क्ये गरने आमी ब्रिद्ध भायों। आमरा संतान चाइनन आत यो संपत्ति को रक्षा को करी देला आत संतान को निमती फेरी सिद्धी विनायक को सेवागरौ। येस्तो सल्ला गरेर अगी जस्ते आठाट दिर्मा मंगलवार विहान इसिद्धी बिनायको सेवागर नलागे तिनको निश्कपट सेवाले बिनायक परसन्नवाई दर्संदीर ये सिववट्र ब्रामन तिम्रो सेवालेमा परसन्नवाई बरदान माग भान्नुवायो येस्तो सुनी शिववट्र सतिले अंजले ज्वडि बिन्दी गरे हे गणनात अजूर का क्रिपाले संपत्ति पायों अब संतान छाइनन यो edo संपत्ति को रक्षा कसले गरिदिला अता संतान दिनुखश तिनको येस्तो प्रार्थना सुनी सिद्धी बिनायगले अग्ञाब गोब्रावने छन तियो गोबर भूमी मा खस्नन पाउदै हाद मा थापी गर लाई जानू रद तसला मा राखी माथी बाट तसलेले छोपी दिनू चार दिन बाय पची एरनू कन्या उत्पन्नावनी जिनू छोरा बने तिमिले पूर्वा जन्मानू राखे का छैनू पती बि शती ब्रामणी दन्डवत प्रणामगरी गर फिरे उता बिनायग पनी अंतर द्यान होनू भयो तेस्गो आड दिन पजी मंगलवार बिहानै समस्त पुजा सामगरेली दुबैस्तरी पुरुप्स बिनायक को मंदिर मा गई पुजा गर्न लागदा योटी गाई आयर एरी र खाबेर बिनायकलाई दन्डवत प्रणामगरी सानन्द घरप आये अनि गोबर तसला मा राखी मातिवाट तसला इले छोपी दिये चार दिन बयोर मातिको तसला जीकी एरदा कण्या उत्पन्न भाई रायकी देखे कस्ति कण्या वने मद्धिहान कालमा सुर्य जस्तो तेज पूर्ण चंद्र जस्तो मुख बया मंडल भाई गी बासुकी नाग जाई हाथ पावर बाग को जस्ते कम्मर भाई गी सावित्रिका जस्ते पैताला भाई गी यस्ति परम सुंदरी कण्या देखेर सिवबटर सति अत्यंत हर्शिद भाई तसला बाट जीकेर निदान गरी र गणना अत प्रसन नवाई ये सिवबट ब्रामन ये सति ब्रामन के बने इच्छा चा बना येस्तो आज्या वाई को सुनी सिवबट बिन्ति गर दशन ये गणना धाजर को कृपाले संतान पाए तर ते श बालिक अलाई खान दूद भाई न तेही बिन्ति गरना आये को हु ये ती सुने रा तेश बालिक अलाई दूद दियें जाओ भने र विनाएक अंतर द्यान होनुबयो अनी सतिले आपनो स्तन निचो रिहर दा दूद आयो रा तेश बालक अलाई खान दी बडाईन जस्ताई सिताजी उत्पन्न हुदा राजार जनक लाई आनन्द भाय थेओ तेश ते ती बालिका उत्पन्न हुनाले सिवबटर सतिलाई आनन्द भायो तेश पची योग्य ब्रामन हरु डाकी नामा करण संस्कार गराए ती ब्रामन हरुले बने ये सिवबटर गाईको गो पर बात उत्पन्न वहे की उनाले इबालीका को नाम गोमा भयोर इबालीका भाग्यमाने होने छन्पून लोक ले सम्मान गरने छन्प येती ब्रामन हरुले बविस्यवानी करे बची सिवबट्टले येती इस्ट भोजन्र दख्षिनादी विदागरे आगन्तुक सबै ब्रा पक्षका चंद्रमाजाई प्रती दिन बड़े र पांच भर्षकी भाईन अनी सिवबट्ट ब्रामर र सती ब्रामनिले एक दिन कन्या लाई बने एप पुतरी हमी गंगा श्रान गरे र आउँ छोँ तिमी पुजागो निम्ति अक्षता के लाई राखे भने अरहाएर दुबै दंपती नित्य गंगा स्रान गरे र अरी अर्गो पुजागरी सुबर्नादी नाना द्रब्य दान गरे र आउँ थे तेही क्रमले दान गर्दा गर्दा अमरावती थर क्योर देवराज डराई समस्त देवता साथमाली कैलास्मा स्री महादेव काहाँ गायर बिंति गरे ये इस्वर मर्त्य लोक को मर्त्य मन्नल को दक्षिन भागमा योटा ब्रह्म पुर्वन्ने नगर्श तिहां सिववट्ट नाम का ब्रामटर स्वती नाम की दिनकी पत्ति ब्रता स्त्री चन ती इत्य गंगस्नान गरेरा आरिहार को पुजागरी सुबर्णादी नाना द्रभ्य दान गर्नाले अमरावती थर्कियो ये सम्भो म अरू पनी बिंति गर्द छू ती सिववबट्ट ले संपत्ति पाय पछी संतान भायनन बनी फेरी बिना आयको सिवागरे तब गणे शकल लच्छनले युक्ता परम सुन्दरी योटी कन्या पनी बरदांदी ये प्रभो हामिहरुको रक्षा गरी बक्षियो साजोरले रक्षा न गरे अमरावती बाटा मयले ज्युता हुनू पर्ने छा येति इंद्रको प्रार्थान सुनी महादेव आग्यां गर्नोंच ये देवेंद्र नडराव मरक्षा गरने चू अब अमरावती जावती मी सिवाजी को आग्यां सुनी दणवद प्रणाम गरी शूरा राज अमरावती फर्गे देशपजी महादेवले विक्षू देवतागोर अक्ष्या का निमित्त जटा को मुकुट बनाए बाया हाथ मां 30 राव दाइना हाथ मां डमरोली बस्मा लेपन गरी सिवापट ब्राहमन को गहरा पुगी बिख्ष्या मागनु भयोगो मां आपना पिता को पुझा का लागी अक्ष्याता केलाई रहे की थी निक आपच्छता केलाई शाकेरा बिक्षा ले विख्षुक रूपती स्री महादेव छेउक आई ये विख्षुक मेरा माता पिता गार माचाहिनन मा अक्षता केलाउं दाइ थी ये तेसं कारण विलंब वयो दुखन नमान बिक्षा लेओ भानिन गुमा को यतीकगरा सुनी भि पुझागर्न के लाई राखेको अक्षेता दे ये विक्षोर्भ महादेव को बचन सुनी गोमाले लिने वायली बचन सुनेरा रिशायका महादेवले पापिष्ट ब्रामानी तहीले अंकार गरेरा मलाय विक्षा दिनस अता तनलाई श्राप दिन्चु तन साथ बर्षकी हुदा सत्तरी बर्षको बुडशित बिवाहोँश फेरी तेरा माता पिताले कस्ट महा कस्ट गरी सिद्विनाग सेवा गरेरा पायको सबै सम्पत्ति पनी नाशोश फेरी तनलाई पनी अनेग दूख आई परुन फेरी तेरा माता पिता पनी चाणै नै मरे जाऊन यती चार थोग तनलाई श्राप दियें यती बनी त्यो भीक्षा पनी नली त्याँ बाट अंतर द्यान वै कोईलास्मा पुगदावय इती श्रिश्कंद पुराणे क्यदार घंडे मागमात्मे कुमारे गस्त्य संबादे श्री स्वस्तानी परमेश्वर्या प्रतकतायम गोमाश्राप प्राप्ति नाम एकोन बिम्स्वध्याय हरी हरे नमा श्री किष्ण गोविन्द हरे मुरारे हिनात नारा यन वासुदेवा अनन्त वै कुंठम कुंद क्रिष्ण गोविन्द दामो दरमाद वेती श्री स्वस्तानी माता की जगजननी दुर्गाता की जय हो ओम स्री स्वस्तानी देव्ध्ये नमहम ओम उपनयतु मंगलंबह सकल जगन मंगलालय स्रेमांधीन करकिरण निवोधित नवनालीन दल निवेक्छना क्रेष्ण काले वरसतु प्रजण्या पृतिवी सस्यसालिनी देशोयम छोवरहितो ब्राम्मण संतु निर्भया अपुत पुत्रिना संतु पुत्रिना संतु पुत्रिना संतु पुत्रिना निर्धना सदना संतु जीवन्तु सरदाम सतं। तत्रैव गंगायमुनाच तत्र गोदावरी सिंदु सरस्वतीच तिर्थानि सरवानि वसंति तत्र यत्रा चुतो द्वारकता प्रसंग या कुंध्यन्त चुत संकर प्रविति विर्वेदै सदा वंधिता सामाम पातु सरस्वति भगवति निसे सजाध्या पहा काये नवाचा मनस्यंद्रियर वाद भुद्यात्वनावा प्रकृतिव सवावात करोमियत्यत्सकलंपरस्मै नारायनायति समर्वैतत श्रीश्वस्तानी परमेश्वर् श्रीश्वस्तानी माता गी जय झाल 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 झाल